Hey guys, welcome back to my YouTube channel RJ Neha Style Tips and this side Neha. I hope you all guys are good. So guys, आज आप थंबनेल देखकर समझ ही गए हैं कि हम किस बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, Dandruff के बारे में आज हम बात करेंगे। Dandruff जो कि बहुत बड़ी समस्या तो नहीं है, लेकिन ये इतनी छोटी भी समस्या नहीं है जिसे हम इग्नोर कर सके। ये हमें बहुत ज़्यादा एम्बेरसिंग फील करवाती है जब भी हमारे स्कैल्प पे से वो जो Dandruff है वो गिरते रहते हैं तो काफ़ी ज़्यादा हमें बुरा लगता है। तो इससे हम कैसे छुटकारा पा सकते हैं, आज बहुत ही ज़्यादा simple स्टेप्स में मैं आपको बताऊंगी। और अगर आप इसे यकीन मानिए, अगर दो से तीन हफ्ते तक अगर आप इसे रेगुलर करते हैं तो बहुत ही जल्दी आपके जो Dandruff है वो स्कैल्प पे से हट जाएंगे और आपका जो स्कैल्प है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। आपके जो हेयर्स हैं वो बहुत ज़्यादा हेल्दी और शाइन और ग्लो करने लगेंगे। तो चलिए जान लेते हैं इसे हमें बनाने, बनाना कैसे है। तो इसके लिए आपको कुछ करना नहीं है, यहाँ पर आपको लेने हैं प्याज के छिलके। जी हाँ दोस्तों, प्याज के छिलके आपको लेने हैं जो कि बहुत ही आसानी से आपको अपने घर पर मिल जाएगा। और साथ ही साथ आपको लेना है वाटर। वाटर आप वो वाला इस्तेमाल करें जो आप पीते हैं, जो कि प्यूरीफाई होता है, वो आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। अब आपको इस पानी में इस प्याज के छिलके को उबलने देना है। आपको इसे जब तक उबालना है जब तक थोड़ा पानी जो है वो उसकी क्वांटिटी हाफ ना हो जाए और इसमें से जो प्याज के छिलके का जो कलर है वो बिल्कुल आ जाए पानी के अंदर। जैसा कि आप देख रहे हैं इस पानी का कलर चेंज हो गया, ये रेड कलर का हो चुका है। बस इस टाइम तक आपको इसे बॉईल करना है। Then आपको इसे अच्छी तरीके से छान लेना है किसी साफ़ बर्तन में। अब इसे थोड़ा सा ठंडा करके आपको इसे अपने स्कैल्प पर डायरेक्टली लगाना है। इसे या तो आप स्प्रे में डालकर इसे स्प्रे भी कर सकते हैं अपने स्कैल्प पर। और फिर अच्छी तरीके से अपने स्कैल्प की मसाज करने के बाद, जैसे हम ऑयलिंग करते हैं अपने सर पर, वैसे ही आपको इसे करना है। Then आपको वेट करना है 15 टू 30 मिनट, उसके बाद ही आप अपने हेयर को वॉश कर ले शैम्पू से। फिर आपको जो रिज़ल्ट है वो खुद पर खुद दिख जाएगा। ये बहुत ही ज़्यादा बेस्ट रेमेडी है, आप इसे ज़रूर ट्राई कर कर देखें। अगर आप Dandruff से परेशान तो आपको बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट शो होने वाला है। सो गाइज़, आपको ये रेमेडी और ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। मैं आपसे फिर मिलूंगी अगली इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। Tata, bye bye.